और अभी SSC selection post के आपके scrutiny result बहुत साथे region ने publish कर दिया है पिछले week में मैंने video भी share किया था कि किस region में कितनी post का result आ चुका है rejection के क्या reason रहे हैं कितनी post cancel हो चुकी है पिछले वीडियो में मैं बता चुका हूँ आज मैं आपको और फिर से update दे रहा हूँ जिससे आपको कोई update छूटे ना और जिन post का result आ चुका है और जो लोग reject हुए है उनके लिए एक chance है कि आप दुपारा से representation डाल सकते हैं जो कमियां आपके documents में रही हैं आप दुबारा भी send कर सकते हैं ठीक है इसलिए मैं यह हर भी एक में यह update शेयर करता हूँ कि किसी को अगर पता नहीं चला है क्योंकि 10 दिन का time होता है और 10 दिन के अंदर आपको documents send करने होता है तो सबसे पहले तो हम बात कर रहे है इस्टा region की इस top पे चल रहा है page 8 के भी अभी सिर्फ around 41 post थी जसमें से 32 post के results भी आ चुके है final digit और इस बज़े से इस region ने आप देख लीजिए phase 9 में भी बहुत अच्छा किया हुआ है इतनी जल्दी हम उमीड भी नहीं कर रहे देगे यह scrutin result देंगे आप देख लीजिए जितना भी यह yellow color में मैंने लिखा हुआ है यह सभी scrutiny result इन post के आ चुके हैं आप देखिए जड़ा 28 post हैं जिसमें से लगबग 20 post के result बब्लिस कर दिया है और कुछ post के representation का time भी over हो गया है तो जिन post के representation का time over हो गया है अब आप समझ लीजिए कि within 10 से 15 दिन के अंदर आप लोगों की जो final list है जो लोग आँगे post के लिए eligible है document verification के लिए eligible है उनकी list आने लगेगी तो हर update के लिए आप लोग subscribe करके जरूर रखिए बहुत ही genuine and relevant चीज़ें ही मैं share करता हूँ आप लोगे शाथ ठीक है तो eastern region में आप देख लीजिए आपका post कोट कौन सा है कोई pdf आपको नहीं मिल रही है तो मैं telegram group में share कर देता हूँ link वीडियो के description box में join करके रखो हर update share करूँगा ठीक है अब हम बात करते हैं KKR region की तो KKR region में पहले यह 3 post का result आया था और 26 को एक post का और result आया था 14 post में से अभी 4 post का result दे दिया है 10 post का और बागी है representation का time जल्दी ओबर होने वाला है 18 तो आप समझ सकते हैं 28 या जद ज़द 15 दिन का time देते हैं किसी post के लिए तो यह है आपको कोई confusion हो कोई doubt हो तो मुझसे पूछ सकते हैं हर एक छोटी सी छोटी चीज़े में आप लोग के साइश शेयर कर रहा हूँ अगर मैं सदन रीजन की बात करूँ तो आप देख लिए ज़रा 21 post में से इन्हों ने अभी तक 8 post का result पॉब्लिस कर दिया है हर एक post की pdf में telegram group में share कर चुका हूँ अपडेट share कर चुका हूँ आपको कोई doubt हो तो आप हमें जरूर बता सकते हैं ठीक है एन्या रीजन की बात करूँ total six post थी जिसमें से अभी किसी post का result नहीं आया है इनका अभी जो phase 8 का है इस group नहीं है वही complete नहीं हुआ है मतलब final result रह गया है तो आप यह समझे लिजिए कि September first week में expected है कि इस region से update आप लोगों मिलेगा और सभी post का एक साथ आएगा इस region की यह अच्छी बात है MPR region की बात करूँ तो आप देख सकते हैं total 18 post थी जिसमें से already 5 post को पहले ही cancel कर दिया है और अभी यह post आपकी बच्छी हुई है फिस जेट का अभी सभी post का scrutiny result हो चुका है और document verification बाकी है कुछ post का तो इस बज़े से हम expect कर सकते हैं कि इस post का 10th September के बाद कभी भी आपको update मिलेगा थोड़ा सिलो चलता है इस reason में काम ठीक है तो 10th September तक आपको update मिल जाएगा और subscribe कर लो update में share करी दूँगा central region की बात करूँ तो एक post cancel हो गई है और girl credit instructor का जो है 12 अगस्त को सबसे पहले इस post का update आया था 15 post का अब ही बाकी है coming week में इस reason में कुछ post का result expected है अच्छा मतलब और जल्दी response देता है यह reason western region की मैं बात करूँ तो यह देख लिए एक दो post ही cancel हो चुकी है तीन post cancel हो चुकी है total 46 post इस region में भी आप 10 September के बाद ही expect करेंगे ठीक है आएगा update में share करूँगा एना region की बात करूँ phase 8 बहुत slow चल रहा है अभी 50% भी phase 8 का गाम इनका पूरा नहीं हुआ है ठीक है तो आप इसमें expect कर लिजे मुझे लगता है कि September last तक September last तक इस post में मतलब इस region में post का result आपको मिलना start होगा और यह क्या करते हैं एक साथ 10-20 post का result पब्लिस कर देंगे इवन का हो तो सारी post करेंगे ऐसी चलता है इनका ठीक है तो इसमें अभी time लगने वाला definitely NWR रिजन की मैं बात करूँ 46 में से एक भी post का result नहीं आया ना ही एक भी post अभी cancel हुई है तो इस post का result आप expect कर लिजे कि September की first और second week में आपको कुछ result के update मिलेंगे जैसे यह update आएगा मैं share करूँगा और कोई comments हो आप लोगे कोई doubt हो आँगे selection process को लेके मैं step by step सब कुछ बता ही रहा हूँ आपको share करी रहा हूँ और कोई doubt हो तो comment करके जरूर बताएए जो भी best help हो भी हुआ है मैं आप लोगे साथ share करूँगा